यहाँ पे हमें पॉलिनोमियल px ये गिवन है, इसका जीरो निकालना है। यार वैसे इस चैप्टर में ना, ये वाली क्लास में, चैप्टर टू class 9 में, जो मेरा जीरोस निकालने वाले होंगे वो सारे लीनियर होंगे। लीनियर मतलब x की हाईएस्ट पावर होगी वन, ठीक है। वैसे सारे क्वेश्चंस हैं, क्योंकि ये जो पावर टू पावर थ्री वाले क्वेश्चन है ना, ये आएंगे टेंथ क्लास में, ठीक है। पता नहीं क्यों टेंथ में डाले हैं, पर टेंथ में आएंगे। यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल दे दिया क्योंकि ये बहुत आसान एग्जाम्पल था, तो मैंने कहा चलो डिस्कस कर लेते हैं। अब इसका जीरो निकालना है। जीरो निकालने के लिए मैं पुट करूंगा एक्स स्क्वायर माइनस नाइन को जीरो, यानी एक्स स्क्वायर की वैल्यू नाइन, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू नाइन है, यानी एक्स होगा रूट ऑफ नाइन। यहाँ पे जब भी रूट लिखते हैं तो प्लस माइनस का साइन आता है, ठीक है, ये चीज़ का ध्यान रखना। तो plus minus root of nine क्या होगा, रूट ऑफ थ्री का स्क्वायर, यानी प्लस माइनस रूट और थ्री कैंसिल, तो ये आएगा थ्री। तो x की वैल्यू आएगी plus minus three. Plus minus three का मतलब दो आंसर है मैंने, x की वैल्यू थ्री और माइनस थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे x की वैल्यू थ्री और माइनस थ्री मेरे जीरोस हैं इस पॉलिनोमियल के। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं जीरोस के। सबसे पहला पॉइंट है हमारा कि कांस्टेंट पॉलिनोमियल के कोई भी जीरोस नहीं होते, यानी अगर मुझे पॉलिनोमियल गिवन है टू, तो इसके जीरोस डज नॉट एग्जिस्ट, कोई जीरो नहीं है इसका। नेक्स्ट पॉइंट है कि पॉलिनोमियल के इक्वल रूट्स हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे पॉलिनोमियल गिवन है ये वाला x square minus two x plus one, तो ये है मेरा एक्चुअली एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। इसे अगर मैं पी एक्स कह दूं, तो अगर इसके जीरोस निकालने तो क्या करेंगे, पी एक्स की वैल्यू जीरो पुट करूंगा, यानी x माइनस वन का स्क्वायर इक्वल टू जीरो, तो x का आंसर क्या आएगा, x इक्वल टू वन। यहाँ पे एक्चुअली दो आंसर आने चाहिए, पर एक ही आंसर आया है, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे जो दो रूट्स हैं इसके वो एक ही है, इक्वल रूट्स है इसके। अच्छा यार, ये मैंने अभी बोला कि दो आंसर आने चाहिए, मुझे कैसे पता कि दो आंसर आने चाहिए? वो इसीलिए कि नंबर ऑफ जीरोस जो होते हैं पॉलिनोमियल के वो होता है लेस देन और इक्वल टू इट्स डिग्री। यानी अगर मेरा पॉलिनोमियल गिवन है टू एक्स प्लस वन, तो इसकी डिग्री क्या है, डिग्री है वन, तो इसके नंबर ऑफ जीरोस होंगे या तो वन या एक भी नहीं, ठीक है। ऐसे ही अगर मुझे क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है कोई भी, x square plus two x plus one equal to zero, इसकी डिग्री है टू, तो इसके नंबर ऑफ जीरोस होंगे टू, टू या टू से कम, ठीक है। और टू से कम कब होंगे, जब उसके इक्वल रूट्स होंगे।
ऐसे ही अगर क्यूबिक इक्वेशन गिवन हो x cube plus four x square plus three x minus six तो इसके नंबर ऑफ़ जीरोस होंगे थ्री। ऐसे ही पावर फोर वाली गिवन हो x four plus x cube plus three x square minus eight तो हाईएस्ट पावर है फोर तो इसके नंबर ऑफ़ जीरोस हैं फोर या फोर से कम, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकते। ठीक है, ये चीज़ का ध्यान रखना, ये आगे जो चैप्टर करेंगे हम।